Hey everyone, how are you all? I am sunil Kumar, creative hairstylist. Okay guys, आज आपको बताने जा रहे हैं peacock bun hairstyle. सो इसके लिए सबसे पहले आप लोगों ने कर लेना है neat and clean blow dry and full hair पे आप क्रिम्पिंग कर लीजिएगा because of you need spreading and texture peacock element के ऊपर। तो सबसे पहले आज हम जो है सेंटर पार्टीशन के साथ में काम कर रहे हैं, डिवाइडेशन करना है आपने, फेस फ्रेमिंग सेक्शन छोड़ लेने हैं और front variation के लिए हमने ठीक ईयर के टॉप पॉइंट से हमने रेडियल पार्टिंग को ड्रॉ किया है। एवरेजन फ्रंट के लिए हमने जो है क्राउन एरिया पे फिफ्थ सिक्स फिंगर का आपने जो है वो डिस्टेंस रखना है, तो पाँच से छः फिंगर आप फ्रंट के लिए छोड़ देंगे और ये ईयर से फोर फिंगर का आपने गैप रखते हुए दोनों पॉइंट पे फोर फिंगर का डिस्टेंस रखते हुए ईयर टॉप ऑफ पॉइंट से आपने C type of section draw करना है, जिसमें आप पफ एंड लाइंस बना रहे होंगे। लाइंस आज जो है हम नेचुरल रखने वाले हैं, बहुत ज़्यादा आप डीप या शार्प लाइन नहीं तैयार करेंगे बिकॉज हम मोर थोड़ा सा commercial and traditional kind of look तैयार कर रहे हैं जो कि आपकी सोसाइटी लुक के हैं और आप अपने क्लाइंट के ऊपर बना सकते हो। सो, बाकी जो सी सेक्शन को सिक्योर करने के बाद जो है रिमेनिंग है उन पे आपने कॉम कर लेना है और उनको ठीक आप निप पॉइंट से एवरेजन आपने फिंगर काउंट करना है, तो फोर्थ टू फिफ्थ फिंगर का डिस्टेंस रखते हुए आपने ठीक यहाँ पे रबर बैंड के थ्रू पोनीटेल बांध देनी है। सो, बाकी रिमेनिंग हेयर का आप अच्छे से पोनीटेल बांध लेंगे एक कुछ इस तरीके से, उसको अच्छे से tangle free and neat and clean रखें। देन हम चलेंगे पफ के ऊपर और इसमें आपने लाइंस वर्क को तैयार करना है। सो बैक कॉम करेंगे रूट एरिया पे अच्छे से नीट एंड क्लीन करते हुए और होल्ड स्प्रे का आप यूज़ करेंगे, उसको फिक्स करते चले जाएंगे। बहुत ज़्यादा वॉल्यूम नहीं चाहिए हमें इसमें because of naturalistic type of आप लुक दे रहे हैं और हमें क्लाइंट के फेस पे ज़्यादा वॉल्यूम चाहिए नहीं, इसलिए हमने हल्का सा बैक कॉम किया है मिनिमम। एंड उसके ऊपर आप जी कॉम से कॉम करके लाइंस वर्क तैयार करेंगे। तो जैसे आप जी कॉम करेंगे आपको गैप मिल जाएगा पफ के ऊपर और लाइंस के लिए गाइडलाइन जो आपने लाइंस उठानी है तो वो आपको दिख जाएंगी पफ के ऊपर। उसके बाद आपने हल्की हल्की पुलिंग टेक्निक से नेचुरलिस्टिक टाइप ऑफ हल्का हल्का पुलअप करना है लाइंस को, कोई शार्प लाइन नहीं देनी है, बिल्कुल नेचुरलिस्टिक टाइप ऑफ लुक आप रखेंगे। और जैसे आपको लगे या इस विजिबल और टेक्सचराइज्ड लगे तो आपने उसको फिक्स्ड भी कर लेना है। सो, ये हम आज थोड़ी विड्थ के साथ में अनइवन लाइंस एंड थोड़ा सा fluffy naturalistic type of line आप यहाँ पे दिखा रहे हैं।
सो, इन सभी को आप फिक्स कर लेंगे होल्ड स्प्रे से और अब हम इसको ठीक पोनीटेल के जस्ट ऊपर लॉक कर लेंगे। इसके लिए आपने पहले इसको यूपिन से थोड़ा सा प्रेस करना है, डाउन करना है, मीन्स क्लाइंट की स्कैल्प के साथ में इसको थोड़ा हम प्रेस करेंगे, अटैच करेंगे और उसके बाद में आपने इसको ये रबर बैंड की मदद से आप इसको लॉक कर देंगे। तो ये हमने ये दो बॉब पिन ली हैं और इनको हम लॉक कर रहे हैं विद द रबर बैंड। तो एक बॉब पिन हमने इस साइड से और दूसरी साइड से रखी, इसको ठीक आपने पोनीटेल के ऊपर लॉक कर देना है। देन हम चलेंगे फ्रंट अप पॉइंट पे। फ्रंट पे हमने फिफ्थ फिंगर का जो है वो हमने front variation के लिए हेयर रखे हुए हैं और इसमें जो है आपने पहले लेज लगा लेनी है। तो सबसे पहले टॉप पॉइंट पे एवरेजन दो या ढाई फिंगर का सेक्शन आपने लेना है और उससे ठीक नीचे वाले सेक्शन को आप बैक कॉम करेंगे रूट एरिया पे, जहाँ पे आप लेस की सेटिंग कर रहे होंगे। लेस को लेना है आपने कुछ इस तरीके से, आप उसको बॉब पिन के माध्यम से लॉक करेंगे तो आपने बॉब पिन लगानी है और उसको ठीक नीचे की तरफ पलट देना है। तो बॉब पिन आपकी लेस को लॉक करके रखेगी। बाकी जो टॉप के सेक्शन हमने रखे हैं जिन पे हमने बैक कॉम नहीं किया, जो हमने बोला सेम हम अदर साइड से भी करने वाले हैं। दो ढाई फिंगर का सेक्शन पहले आपने ले लेना है, जैसे हमने यहाँ से लिया, और उसको आपने ऊपर सिक्योर्ड करके नीचे वाले सेक्शन पे आप बैक कॉम करेंगे। सो हम पहले इसको बैक कॉम कर रहे हैं रूट एरिया पे, थोड़ा ग्रिप के लिए, बिकॉज ऑफ आप इसमें लेस को फिक्स्ड कर रहे हैं तो उसके लिए हमने एक छोटी बॉब पिन का यूज़ किया है ताकि आप इसको कवर अप कर सकें। नाउ उसके बाद में हमने जो है ऊपर का जो सेक्शन है इसको हमने तीन बराबर भागों में बांटना है और फोर स्टैंड की लेज है और फ्रेंच स्टाइल में आप इसको बना रहे हैं। तो सबसे पहले आपने ऊपर का जो सेक्शन है इसको आपने तीन बराबर हिस्सों में डिवाइड करना है कुछ इस तरीके से। तो लेज़ को मिला के आपका फोर्थ स्टैंड ये हो जाएंगे, फोर्थ सेक्शन हो जाएंगे। तो इसमें आपने देखना है, पहला सेक्शन जो है उसको आप ऊपर की तरफ लेके जाएंगे दूसरे सेक्शन के ऊपर। सो आप गौर देखें, गौर से देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कैसे कर रहे हैं। पहला वाला स्टैंड ऊपर गया तो लेस के इसको नीचे जाना चाहिए, तो हम इसको नीचे ले जाएंगे लेस के नीचे, और लास्ट वाले सेक्शन के ये ऊपर चले जाएगा। अब पीछे वाले सेक्शन की बारी है, अभी वो पीछे वाला सेक्शन नीचे है तो वो लेस के ऊपर जाएगा, डाउन है तो नेक्स्ट ये अप जाएगा और फिर नेक्स्ट ये डाउन जाएगा। तो फ्रंट के ये डाउन गया जो फ्रंट सेक्शन है, फ्रंट सेक्शन अभी ऊपर है तो ये इसको लेस के नीचे जाना चाहिए, तो ये नीचे गया, लेस के नीचे ले जाना है आपने इसको।
बट इसको आप फ्रंट से सेक्शन एड ऑन भी करेंगे। तो हमने रूट से भी सेक्शन एड ऑन करने हैं, तो हमने एक सेक्शन लिया है, इसको आपने उसके साथ जोड़ा, क्लीन करना है, इसमें आप बाद में पुलिंग टेक्निक का यूज़ भी करेंगे। और इसके बाद आपने इसको देखो, ये अभी अप है सेक्शन, तो ये लेस के नीचे जाने वाला है ये सेक्शन, तो हमने हल्का सा सेक्शन एड ऑन किया, लेस के नीचे ले गए इसको और लास्ट वाले सेक्शन के ठीक ऊपर चले जाएगा ये। तो ऐसे आपने अप डाउन अप इसी टेक्निक से इसको बनाना है। अब पीछे वाला सेक्शन जो है वो अभी डाउन है तो वो लेस के अप जाएगा, डाउन है तो नेक्स्ट स्टेप अप रहेगा, तो वो अप गया एंड then last वाले सेक्शन के फ्रंट, फ्रंट वाले सेक्शन के नीचे आ गया। अब देखो एक सेक्शन हम और एड ऑन कर रहे हैं। अभी देखो हमारे पास में फिर ये सेक्शन है और उसके नीचे एक सेक्शन है, तो ये सेक्शन की अभी जो पोजीशन है वो ऊपर है और तो उसको लेस के नीचे जाना है और लास्ट वाले सेक्शन जो सबसे पीछे वाला सेक्शन है उसके ऊपर। अब लास्ट फोर्थ वाला सेक्शन नीचे है तो लेस के ऊपर जाएगा और फ्रंट वाले सेक्शन के नीचे। तो ऐसे अप डाउन अप अप करते हुए इसको बनाएंगे। फ्रंट सेक्शन अप है तो लेस के नीचे और लास्ट वाले सेक्शन के ऊपर, फिर बैक वाला सेक्शन नीचे है तो लेस के ऊपर आएगा और फ्रंट वाले सेक्शन के नीचे आ जाएगा। सो, कुछ इस तरीके से आप इसको कंटिन्यूसली बनाते जाएंगे और सेक्शन को एड ऑन करते जाएंगे फ्रंट अप पॉइंट से। यहाँ पे हमने बैक पॉइंट से सेक्शन को एड ऑन नहीं किया है because of, because of back से इतना स्पेस नहीं है, इसलिए हम फ्रंट से सेक्शन को एड ऑन करते हुए ले जा रहे हैं। सो, कुछ इस तरीके से आप इसको कंटिन्यू प्ले करेंगे पोनीटेल पॉइंट तक। तो इसी टेक्निक से हम दूसरी साइड से भी लेस ब्रेड को बनाएंगे। आप इसको स्प्रेड कर सकते हैं फ्रंट से भी एंड बैक ऑफ पॉइंट से भी आप इसको फैला सकते हैं ताकि थोड़ी ये ब्रॉड नज़र आए एंड इसकी विड्थ में ये साइड ऑफ पॉइंट से और फ्रंट ऑफ पॉइंट से ये अच्छी लगे। सो, जितना भी आपको इसको फ्लफ़ी एंड वॉल्यूमाइज करना है तो आप इसको पुलिंग टेक्निक के माध्यम से कर सकते हैं। यूपिन्स का यूज़ करें इसको होल्ड करने के लिए ताकि ये आपके हेड शेप के अकॉर्डिंगली राउंड शेप में रह सके और फिक्स रहे। जैसे जैसे आप स्प्रे करेंगे ये वैसे वैसे फिक्स होती चली जाएगी। सो कंटिन्यू हम इसी टेक्निक का यूज़ करते हुए ठीक आप पोनीटेल तक चलेंगे या पोनीटेल को क्रॉस करके अपने रबर बैंड के ऊपर ओवरलैप करते हुए अपोजिट साइड में आप इसको लॉक कर देंगे। ध्यान रहे लॉकिंग जो है वो आपने पोनीटेल के आसपास ही रखनी है या पोनीटेल के डाउन पॉइंट पे या लेफ्ट एंड राइट पॉइंट पे आप इसको लॉक कर सकते हैं। इससे आपको पिंस को छुपाने में आसानी रहेगी। तो सेम टेक्निक को हम जब तक आपका ये एजिस पॉइंट हेयर ख़त्म नहीं होता है, एंड पॉइंट तक हम नहीं पहुंचते हैं, तब तक आपको सेम टेक्निक का यूज़ करते हुए लास्ट में इसको बॉब पिन से लॉक कर देना है। सो ये रिमेनिंग पार्ट है, इस रिमेनिंग पार्ट को आप हमने कट कर लिया है और इसी को हम दूसरी साइड यूज़ करने वाले हैं। सो कुछ इस तरीके से इसका आपका जो है ब्रेड का इफ़ेक्ट आएगा। अभी हमने लेफ़्ट साइड तैयार करी है और अब हम राइट साइड भी तैयार करेंगे सेम टेक्निक से। तो हमने same way same technique use किया है and naturalistic type of look हम दे रहे हैं। ये आप अपने ब्राइडल में एंगेजमेंट के दिन पे कॉमर्शियल hairstyle है एंड इजी है, आप अपने क्लाइंट्स के ऊपर बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा इसका आउटकम रिजल्ट आता है। तो दूसरी साइड से भी हमने ब्रेड तैयार करी है और उसको भी आप ठीक पोनीटेल के ऊपर ओवरलैप करते हुए अपोजिट साइड में आप इसको जो है लॉक कर देंगे। ये फोक कॉम का हम यूज़ कर रहे हैं इसको फ्रंट पे कॉम करने के लिए और थोड़ा सा टेक्सचराइज दिखाने के लिए। सो ऐसे आप कर सकते हैं फोक कॉम का यूज़। सो यस, यू पिन्स हमने लगा लेनी है। जहाँ पे आपको सेक्शन को डाउन करना है ब्रेड को, वहाँ पे आप उसको पुल डाउन करवा सकते हैं एंड जहाँ पे आपको उठाना है तो पुलिंग टेक्निक के माध्यम से आप उसको उठा भी सकते हैं। So this is the front variation guys with the lace braid and front के लिए आप फेस फ्रेमिंग सेक्शन जैसे हमने छोड़े हैं ये आप ज़रूर छोड़ें, इससे काफ़ी अच्छा लुक आता है और फेस कवरेज में आपको, फेस फ्रेम में आपको काफ़ी हेल्प मिलती है। बाकी अगर क्लाइंट बोलते हैं कि नहीं चाहिए या if they are not comfortable with the face framing section तो definitely you can skip this step कि आप उसको अवॉइड कर सकते हैं। But ask first your client कि उनको चाहिए या नहीं चाहिए, बट ये छोड़ना अच्छा रहता है, इससे काफ़ी अच्छा लुक आता है। अब बैक पॉइंट पे हमने जो है बेस लगाना है पहले। सो हमने डोनट को कट करके कुछ इस टाइप का आप बेस लगा लेंगे। ठीक पोनीटेल के नीचे आपने बेस को लगाना है। यू पिन से इसको लॉक कर रहे हैं अच्छे से लेफ़्ट एंड राइट, और कुछ बॉब पिन का भी आप यूज़ करेंगे इसको फिक्स करने के लिए। इसी के ऊपर जो है आपका peacock बन आने वाला है। बन की शेप आपको कितनी बड़ी चाहिए या बन आपको कितना बड़ा चाहिए उस बेसिस पे आपको देखना है कि, कि अगर आप ज़्यादा बड़ा बेस लगाएंगे तो फिर आपको ज़्यादा बड़ा आ, उसको पैटर्न अच्छा आएगा, दिखेगा ज़्यादा, पीकॉक्स के पैटर्न ज़्यादा बनेंगे, विजिबिलिटी अच्छी आएगी। बट हम ये इन कॉमर्शियल वे में बना रहे हैं ना बहुत ज़्यादा बड़ा बन बना रहे हैं ना बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट बना रहे हैं, मीडियम टाइप ऑफ जो आप रेगुलर क्लाइंट के ऊपर बनाते हैं। सो हमने अभी बेस लगाया है और बाकी सभी हेयर को आप बैक कॉम कर रहे हैं, बॉल बैक कॉम या आप इसको बिल्कुल स्ट्रॉन्ग बैक कॉम भी आप कह सकते हैं। बेसिकली बॉल बैक कॉम आप इसको बोलते हैं बैक। सो ये एक स्ट्रॉन्ग बैक कॉम है जो कि आपने कुछ इस तरीके से करना है एंड लॉन्ग हेयर के साथ में आपने इसको जो है पूरा स्प्रेड करना है और इसको जो है आप बेस के ऊपर जस्ट सेटल कर लेंगे। सो, सभी बैक कॉम को करना है। एजिस पॉइंट यहाँ पे हमने थोड़ा रह, रहने देना है बिकॉज जब आप क्लाइंट का आपके क्लाइंट hairstyle खोलेंगे तो उनको वहाँ से उनको ओपन करना है, तो ये चीज़ का आप ध्यान रखें।
एंड इसको हम ठीक नीचे लॉक कर रहे हैं। लेफ़्ट साइड भी आपने इसको कवर करना है और राइट साइड से दोनों तरफ से आप इसको यू पिन की मदद से हम इसको लॉक कर रहे हैं। नीचे जो हमने बेस लगाया है उससे आपका काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्रिप आ गया है। बाकी जो ऊपर है हम केवल यू पिन्स का यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे इसको फिक्स्ड अप करने के लिए। और बाकी के जो ऊपर के सेक्शन हैं पोनीटेल के हेयर, इनमें से हम छोटे-छोटे सेक्शन लेके इसको हम कवर करने वाले हैं। सो, सबसे पहले आपने सबसे डाउन पॉइंट का सेक्शन मान लिया जाए कि आप इसमें कितने लेयर का कॉम्बिनेशन दे रहे हैं, तो हो सकता है हम तीन बनाएंगे यहाँ पे। सो, सबसे पहले आपने अगर तीन का कॉम्बिनेशन दे रहे हो तो सबसे डाउन लेयर लेनी है और इसे आपने सबसे नीचे प्ले करना है with peacock petal spreading technique के माध्यम से। तो रिमेनिंग हेयर को आप ऊपर सिक्योर कर लें और फिर आपने जो है यहाँ पे पैटर्न को बनाना स्टार्ट कर लेना है। अब अपने जो है छोटे-छोटे सेक्शन लेने हैं इसमें, तो और आपने सबसे पहले कॉर्नर पॉइंट पे एक सेक्शन लेना है और इसमें आपने पेटल तैयार करनी है। तो हम एक सेक्शन ले गए हैं और इसको पहले यू पिन से लॉक करेंगे और सबसे डाउन पॉइंट पे आपने स्प्रेडिंग टेक्निक के माध्यम से वहाँ पे लॉक कर लेना है। सो, ये हमने जस्ट ट्रायल किया पहले, then now will apply shine spray first ताकि नीट एंड क्लीन इफेक्ट आए, एंड then आपने इसको स्प्रेड करना है ठीक बेस के ऊपर। और इसके नीचे आप पहले स्प्रे कर लेंगे ताकि ये पेटल ठीक आपके बेस के ऊपर चिपक जाए, स्टिक हो जाए, तो ये बाद में ऊपर नहीं आएगी या यहाँ से मूव नहीं होएगी। तो कुछ इस तरीके से आपने इस पेटल को तैयार करना है। सो, इस कॉर्नर से और अपोजिट साइड कॉर्नर तक आपकी अराउंड चार या पाँच पेटल का कॉम्बिनेशन आएगा। सो, ये पहली पेटल थी हमारी। नाउ हम दूसरा सेक्शन लेंगे और उसको भी आपने तैयार करना है। So right now I am just taking second section, इसको भी आप तैयार करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे भी आपने कॉर्नर पॉइंट पे इसको पहले होल्ड किया और होल्ड करने के तुरंत बाद आप इसको स्प्रेड करेंगे। तो ठीक इसके बगल में आपने पेटल बनानी है। ध्यान रहे पेटल को कवर मत करना जो आपने पहले बनाई हुई है, उसके ठीक बगल पे और उसी पॉइंट से आपने स्प्रेड करना है। बनाते समय ये भी ध्यान रहे आपको कि आपको बेस को बिल्कुल till the end point means अंदर तक थोड़ा आप पेटल को लेके जाएंगे ताकि वो कवर अप कर ले आपके बेस को, और साथ साथ में आप होल्ड स्प्रे का भी यूज़ करेंगे। जो हम यू पिन लगा रहे हैं ये ऑटोमेटिकली जैसे आप इनको इन अप डायगोनल वे में लगाएंगे तो आपकी लाइंस वर्क तैयार हो जाएंगे। बाकी के जो रिमेनिंग सेक्शन है उनको हम साथ साथ में छुपा भी रहे हैं बेस में ही, या आप वहीं पे उसको लॉक कर लेंगे। सो, अभी हमने डाउन लेयर तैयार करी और ये सेकेंड लेयर है जिसमें हम काम कर रहे हैं। सेम टेक्निक के माध्यम से यहाँ पे भी आप इस सेक्शन को पहले प्लेस करेंगे तो पहले हम नीचे थोड़ा प्लेस कर रहे थे, लॉक कर रहे थे सेक्शन को, अब हम थोड़ा टॉप पॉइंट से इसको लॉक कर रहे हैं। एंड then दूसरी पेटल जो है वो ठीक आप दूसरी पेटल के बराबर जब आप स्प्रेड करते हैं तो बीच में थोड़ा सा डिसकनेक्टिंग फैक्टर रहता है, तो ये जस्ट आपने एक दूसरे के ऊपर पहली पेटल थोड़ी दिखेगी आपके सिक्सटी परसेंट एंड then बाकी को आपने दूसरी पेटल लेके आना है और उसको आपने उसके ऊपर ओवरलैप करना है। तो इसमें दो वे वेरिएशन बनते हैं, या तो आप दोनों पेटल के बीच में एक पेटल को दिखा सकते हैं या नहीं तो आप एक दूसरे के ऊपर आप ओवरलैप्ड कर सकते हैं, जैसे फिश स्कैल्प होती है वैसे ही। तो ऐसे आपने जो है पेटल्स को तैयार करना है, उसको फुली कवर्ड करना है बेस को। सो, अभी तक का रिज़ल्ट ये है गाइस। अब हम सेक्शन को बना रहे हैं और जो रिमेनिंग सेक्शन है उनको हम साथ साथ छुपा रहे हैं। इसके लिए बहुत ज़्यादा लॉन्ग लेंथ नहीं चाहिए आपको। अगर ज़्यादा लॉन्ग लेंथ होती है तो फिर आपको बालों को छुपाने में थोड़ा प्रॉब्लम आता है, या ऐसे टाइप में फिर आपको बन जो है वो काफ़ी बड़ा बनाना पड़ेगा ताकि लेंथ को आप कहीं ना कहीं एडजस्ट कर पाएँ। सो, कुछ इस तरीके से आप काम करेंगे इस बन के लिए। एजिस पॉइंट को आपने आ, बेस के ऊपर ही, अगर कॉर्नर टू कॉर्नर आपको स्पेस नहीं मिल रहा है तो आप बेस को जस्ट ऊपर ऊपर से आप इन्हांस कर सकते हैं या उसी में आप उसको फिक्स कर सकते हैं। पैटल से आपने उसको कवर कर लेना है। सो, ये आपकी थर्ड पैटल है सेकंड लेयर की। इसको भी आप कॉम करेंगे, शाइन स्प्रे का यूज़ कर रहे हैं एंड सेम टेक्निक के माध्यम से आप जो है पेटल्स को तैयार कर रहे हैं। तो सेम टेक्निक रहेगा आपका थर्ड लेयर का भी इसके ऊपर। तो पहले स्प्रे ज़रूर करें बेस के ऊपर और उसके बाद में आपने पेटल्स को स्प्रेड करके बेस के ऊपर प्लेस करना है। सो, कुछ इस तरीके से आप इस peacock bun को बनाते चले जाएंगे। यस, इट्स लुकिंग नाइस। जो भी बचे हुए हेयर हैं उनको अगर आपने बन बड़ा बनाना है तो वो ऊपर पोनीटेल में जाके आप उसको मर्ज कर सकते हैं अगेन, और बाद में वो छोटे-छोटे सेक्शन बच जाएंगे तो उससे आप टॉप लेयर की जो पेटल है वो आप तैयार कर सकते हैं, या टॉप में आप वो एलिमेंट भी तैयार कर सकते हैं अगर आपको इसके साथ में और इन्हांसमेंट इसका देना है बैक ऑफ द पॉइंट से। सो कॉर्नर पॉइंट पे भी हमने एक पेटल तैयार कर दी है, इसको भी सेम वे सेम टेक्निक से हम कंप्लीट कर रहे हैं। So this is the way basically for making peacock bun hairstyle. इसी टेक्निक से आप इसको peacock bun को बनाते हैं और काफ़ी अच्छा इसका आउटकम रिजल्ट आता है, इजी भी है और बाकी आप फास्ट फास्ट बना सकते हैं। It's depend on your practice. आपको स्प्रेडिंग टेक्निक को थोड़ा प्रैक्टिस करना है और उसके बाद में आपको इसको बस बनाते चले जाना है। जो भी छोटे सेक्शन है कोशिश करें आप अपने क्लाइंट के ऊपर अगर उनका मीडियम लेंथ है, शोल्डर लेंथ से थोड़ा नीचे बाल आता है तो आप उन हेयर पे ज़्यादातर आप इस स्टेप का बना बनाएं तो ज़्यादा आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा और काफ़ी अच्छा आउटकम रिज़ल्ट उसमें बन सकता है। बिकॉज़ आपको ज़्यादा लेंथ नहीं चाहिए तो लॉन्ग हेयर में आप इसको थोड़ा अवॉइड करें। लॉन्ग हेयर में अगर आप बना रहे हैं तो इसी का ब्रेड वर्जन बनता है, जो कि हमने बहुत पहले आप लोगों को बता रखा है। फिर भी हम एक नया वीडियो अपलोड करेंगे, अगर आपको उसका ब्रेड वर्जन भी जानना है तो उसको भी हम बनाने की और आपको समझाने की कोशिश करेंगे। नहीं तो इंस्टाग्राम पे भी हम ट्यूटोरियल अपलोड करते हैं तो वहाँ पे भी आप देख सकते हैं। सो ये लास्ट लेयर है, इसको भी आप जस्ट कवर्ड कर रहे हैं और उसको आप जस्ट फिक्स करेंगे। सो साइड में जैसे हमने तीन पेटल का combination, this is the last layer, ऐसे आपने एक पूरा कॉम्बिनेशन देना है और उसको आप कंप्लीट करेंगे। रिमेनिंग हेयर को आपने छुपा देना है या एक और लेयर का आप कॉम्बिनेशन दे सकते हैं। सो, हमने थ्री लेयर का ही कॉम्बिनेशन इसमें प्ले करना है, तो हमें चाहिए नहीं अभी हेयर, जो भी रिमेनिंग हेयर है हमने अभी फ़िलहाल उनको साइड पे लॉक कर दिया है। ये दूसरी लेयर है जो हम तैयार कर रहे हैं, तो इसको भी आप तैयार करें। ये मिडिल ऑफ पॉइंट पे आएगी, इसको भी आप ठीक यू पिन से वहीं पे लॉक करें और बाकी रिमेनिंग हेयर को ऊपर पे ही आप टक इन कर दें। टॉप पॉइंट पे आप हेयर एक्सेसरीज लगा लेंगे, जहाँ पे आपको खाली स्पेस नज़र आएगा तो वहाँ पे आप हेयर एक्सेसरीज लगा सकते हैं, तो बैक लुक काफ़ी अच्छे से इन्हेंस हो जाता है। और छोटी-छोटी बीट्स भी आप इस पर लगा सकते हैं as a hair accessories. So side point से भी आपने ये पेटल बनानी है और इसको जो है आपने पूरा कंप्लीट करना है टॉप पॉइंट तक। बाकी के जो रिमेनिंग हेयर है इनको आप कॉर्नर टू कॉर्नर, जो हमारे ये लास्ट पेटल के हेयर हैं ये राइट की तरफ जा रहे हैं तो इनको छुपा दें, और जो हमारे राइट की पेटल है उसका एजिस हेयर लेफ़्ट की तरफ जा रहा है तो आप उसको वहाँ पे छुपा सकते हैं। सो ये सभी हेयर को आपको छुपा देना है under the base, corner to corner आप इनको छुपा सकते हैं। सो ये एक हमने हेयर को यूज़ करके पेटल बनाई है यहाँ पे, वो पेटल थोड़ी सी लाइक अब ये कलर्ड हेयर है तो टॉप पॉइंट पे थोड़ा ज़्यादा हाईलाइट होगी, तो हमने यहाँ पे इसको यूज़ करके हेयर को न्यूट्रलाइज़ किया और यहाँ पे आपने जो है एक पेटल और तैयार कर दी। बाकी ये साइड पे हम छुपा देंगे इस सेक्शन को, और अदर साइड से भी जो एजिस पॉइंट है उसको भी आपने छुपा देना है। So almost it's done guys. So here is the final look. So this is the final result of peacock bun hairstyle. ऐसा इसका आउटकम रिजल्ट आएगा। Please let me know in comments box how is it, and thank you so much guys for loving this kind of tutorials, and, uh, and definitely will meet you soon with new tutorial, new hairstyling. Till then अपना ध्यान रखें, अपना ख्याल रखें और ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब करें और आइकन बेल को ज़रूर प्रेस करें, इससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। सो के दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो में। Till then bye bye, take care.